LAC पर चीन को रगड़ने की अब हो चुकी है पूरी तैयारी। भारत ने तैयार कर लिया है ड्रैगन को तबाह करने वाला मेगा प्लान। गलवान के बाद पीएम मोदी का सीक्रेट मिशन मचाएगा धमाल। पीएम मोदी ने Israel को सौंपी थी इस खास मिशन की जिम्मेदारी। भारत Air Force को भी मिल गया है अब Israel का सीक्रेट प्लान। मोसाद के बाद इजरायली डेंजरस यूनिट से उड़ी दुश्मनों की नींद। दोस्तों भारत Israel की दोस्ती अब चीन का ऐसा बैंड बजाने वाली है जिसकी उसने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। सीमा पर उसकी हर हरकत का ऐसा जवाब दिया जाएगा कि उसकी नानी याद आ जाएगी, क्योंकि भारत के पास आ गया है वो सीक्रेट प्लान जिससे दुश्मन थर थर कांपेगा। सीमा पर कोई हरकत करने से पहले हजार बार सोचेगा, क्योंकि मिशन मोदी अब बड़ा धमाल मचाने जा रहा है, चीन का वजूद मिटाने वाला है। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि LAC पर चीन की कायराना हरकत के बाद 2020 से ही दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने हैं। हालात यह है कि कभी भी जंग का बिगुल बज सकता है। चीन ने अपने नापाक मंसूबे को अंजाम देने के लिए पहले ही 1 लाख से ज्यादा सैनिक बॉर्डर पर तैनात कर रखे हैं और अब उसने जो किया है वो उसकी मंशा का उबाल है। सीमा पर फाइटर जेट्स भेजकर उसने भारत के शेर मोदी को ललकारने का काम किया है। चीन के इस कारनामे से मोदी का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया है, लिहाजा अब उसकी तबाही होनी तय है। पीएम मोदी ने इसे लेकर सेना को इजाजत भी दे दी है, जिसके बाद भारतीय वायुवीरों ने कमर कस ली है। उन्होंने न केवल अपने डिफेंस यूनिट को एक्टिव कर दिया है, बल्कि दुश्मनों का काल कहे जाने वाले राफेल, सुखोई और तेजस को भी हाई अलर्ट पर किया है, जिससे चीन के पसीने छूटने लगे हैं। लेकिन दोस्तों ये तो बानगी भर है। असल में पीएम मोदी ने Israel के साथ मिलकर चीन की तबाही का जो प्लान तैयार किया है, उससे चिकन हार्ट चीनियों की हवा टाइट होने लगी है। दोस्तों चीनी चंकियों ने गलवान में नापाक हरकत की थी, उसके बाद ही पीएम मोदी ने उनकी पुंगी बजाने की ठान ली थी। 2 साल की तैयारी के बाद अब इसका नतीजा आने वाला है, जो चचा जिनपिंग पर भारी पड़ने वाला है।
दोस्तों, आखिर पीएम मोदी ने Israel के साथ मिलकर कौन सी सीक्रेट डील की थी जो भारतीय वायुसेना को अजेय बना देगी, उसकी ताकत को कई गुना बढ़ा देगी? यहां सवाल ये उठता है कि Israel की मोसाद से भी खतरनाक वो कौन सी फोर्स है जिसकी सीक्रेट तकनीक भारतीय वायुसेना को सुपर पावर बनाने वाली है। मतलब साफ है कि यह रिपोर्ट आपके लिए बेहद खास होने वाली है, क्योंकि LAC और LOC पर खड़े दुश्मनों को गगनभेदी विमानों से कब्र में पहुंचाने का तगड़ा बंदोबस्त हो चुका है। तो दोस्तों, अगर आपको इस सीक्रेट के बारे में जानना हो तो आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए, खासकर एक हिंदुस्तानी होने के नाते। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले मोसाद से ट्रेनिंग, अब वायुसेना के साथ सीक्रेट डील। भारत ने चीन और पाकिस्तान के साथ कुछ बड़ा खेला करने की तैयारी कर ली है। यह खेला ऐसा होगा जिससे चीन चारों खाने चित्त हो जाएगा। आपको Israel और भारत की सीक्रेट डील के बारे में बताऊंगा, लेकिन पहले बता देता हूं, Israel के साथ भारत की कोई पहली डील नहीं है। इससे पहले भी दोनों देशों ने दोस्ती की मिसाल कायम करते हुए कई सीक्रेट डील्स की थी, जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। Israel भारत की दोस्ती से कांपते हैं दुश्मन। मोसाद से लेकर Israel की लेजर बीम भारत के लिए मददगार। दोस्तों, रूस की तरह Israel भी हमेशा भारत के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलता है। चाहे बात आतंकवाद की हो या फिर सीमा सुरक्षा की, Israel हमेशा भारत के साथ एक मजबूत चट्टान की तरह खड़ा नजर आता है। भारत की दोस्ती को लेकर Israel किस हद तक जा सकता है, इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि पाक में घुसकर आतंकियों का सफाया करने के लिए भी उसने भारत की बड़ी मदद की है। एक समय Israel ने भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान के आतंकी ठिकानों को तबाह करने की सीक्रेट डील भी कर ली थी। सब कुछ प्लान के मुताबिक तय था, लेकिन भारत के ही एक नेता ने इस प्लान को लीक कर दिया, जिसका खामियाजा हमें आज तक उठाना पड़ रहा है। दोस्तों, आतंकवाद ही नहीं, पाक और चीन के साथ हुए युद्ध में भी Israel ने गुपचुप तरीके से भारत की काफी मदद की थी। Israel ने भारत को उस वक्त युद्ध में हथियारों का जखीरा भेजा था। दोस्तों, भारतीय सेनाओं और जासूसी एजेंसियों को ट्रेनिंग देने के लिए Israel हमेशा आगे रहता है। एक वक्त था जब भारत के कमांडोज को Israel में ट्रेनिंग दी जाती थी, जिससे वो दुश्मनों को पाताल से भी खोजकर तबाह कर सके। भारत और Israel की ये दोस्ती उस वक्त और परवान चढ़ गई जब पीएम मोदी ने देश की बागडोर संभाली। उसके बाद दोनों के रिश्तों में जो गर्मजोशी देखने को मिली, उसने दुश्मनों की नींद उड़ा रखी है। दोस्तों, कुछ समय पहले एक रिपोर्ट आई थी कि Israel ने भारत के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। इस करार के बाद bomb guidance kits, anti tank guided missiles और सॉफ्टवेयर लेस रेडियोज की सप्लाई होनी थी। दरअसल LAC पर चीन के साथ जारी टकराव के बाद 200 मिलियन डॉलर की इस डील को साइन किया गया था।
यह डील इतने गुपचुप तरीके से हुई थी कि किसी को कानोकान खबर नहीं हुई थी। भारत को स्पाइस बम मुहैया कराए गए थे। इन बमों का इस्तेमाल भारत पहले भी बालाकोट स्ट्राइक में कर चुका था। इसकी मारक क्षमता को देखते हुए भारत ने इसे LAC पर तैनात सेनाओं को देने का प्लान बनाया था, जिससे चीन की चुंगियों को सबक सिखाया जा सके। दोस्तों, इस बम को खरीदने के पीछे इसकी खास तकनीक थी। दरअसल स्पाइस बम स्मार्ट नेविगेशन टेक्निक पर तैयार किए गए हैं, जिसके कारण सैटेलाइट गाइडेंस और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर्स की मदद से बम टारगेट को अंदर तक नष्ट कर देते हैं, जिससे दुश्मन को बचने का कोई रास्ता नहीं मिलता है। मतलब साफ है कि Israel भारत के लिए वो कर रहा है जो और कोई नहीं कर सकता, और अब वो जो करने जा रहा है उसे अपनाकर भारतीय वायुसेना भी दुनिया में अपराजय बन सकती है। मोसाद के बाद Israel का एक और धमाका। इजरायली Air Force का बदल गया है कलेवर। भारत भी इस ब्लूप्रिंट पर कर रहा है काम। दोस्तों, दरअसल इजरायली वायुसेना ने अपनी ताकत बढ़ाने और दुश्मनों को काल के गाल में पहुंचाने के लिए स्पेशल फोर्सेस को एक कमांड में शामिल करने वाली 7वीं एरियल स्पेशल फोर्स विंग बनाई गई है। जानकारों का कहना है कि Israel के इस कदम से दुश्मनों की हवा टाइट हो गई है और उन्हें अपनी तबाही साफ दिख रही है। Israel का यह कदम चीन और पाकिस्तान के लिए भी चिंता का सबब बन गया है, क्योंकि उन्हें अब लगने लगा है कि भारत इस नक्शे कदम पर चलकर उनकी हालत पतली कर सकता है। विशेषज्ञों का भी कहना है कि ऐसे कदम से भारत को भी प्रेरणा लेनी होगी और इसी आइडिया के आधार पर भारतीय वायुसेना की भविष्य की रणनीति तैयार करनी होगी, तभी दुश्मनों की सोड़ ढीली की जा सकती है। दोस्तों, यहां बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर Israel ये स्क्वाड्रन क्यों बना रहा है। दोस्तों, Israel आर्मी की माने तो 17वीं एरियल स्पेशल फोर्स विंग बनाने का मकसद कई मोर्चों पर उभर कर आ रहे खतरों का जवाब देना और ऑपरेशनल जरूरतों को पूरा करना है। इस विंग से यूनिट्स के ऑपरेशनल प्रभाव को बढ़ाया जाएगा। Israel की वायुसेना की विशेष गतिविधियों, रूटीन और इमरजेंसी ऑपरेशंस के लिए विंग हमेशा अपने ढंग से बड़ी ताकत के रूप में सहयोग देगी। दोस्तों, इस दस्ते को क्यों बनाया गया ये तो साफ हो गया, लेकिन इसका गठन कैसे किया गया ये भी आपको बता देता हूं। दोस्तों, इस एक विंग में सर्च ऑपरेशन के साथ राहत कार्य करने वाली यूनिट 669, शालडाग कमांडो यूनिट और दुश्मनों के खेमों में एयरफील्ड बनाने वाले दस्तों को शामिल किया गया है। फ्रंटल लैंडिंग यूनिट के साथ ही विंग के लिए इंटेलिजेंस यूनिट और स्पेशल फोर्स स्कूल के तौर पर भी जुड़ेंगी। इसे Israel वायुसेना के इतिहास में ऐतिहासिक कदम बताया जा रहा है। दरअसल Israel की वायुसेना को नियमित रूप से मिलिट्री ऑपरेशंस को अंजाम देना होता है।
क्योंकि उग्रवादी संगठन कहे जाने वाले हमास के ठिकानों को गाजा पट्टी पर निशाना बनाना होता है। दूसरी तरफ इजरायली वायुसेना को सीरिया में ईरानी गतिविधियों के खिलाफ भी एयर स्ट्राइक करनी होती है। कुल मिलाकर संघर्षशील इलाकों में Israel की चिंता हमेशा यही रहती है कि ईरानी सेना अपना दबदबा बढ़ा ना ले और उग्रवादी ताकतें Israel के खिलाफ अपना सिर उठाने की जरूरत ना कर सकें। इन्हीं तमाम कारणों से वायुसेना को और मजबूती से सक्रिय और असरदार करने के लिए नई विंग बनाई गई है। दोस्तों, Israel के इस कदम की दुनिया भर में चर्चा है। जानकार इसे Israel के दुश्मन के लिए साक्षात काल मान रहे हैं, जिससे उनकी नींद उड़ी हुई है। मोसाद ने तो पहले ही अपने दुश्मनों पर कहर बरपा रखा था, लेकिन अब नई विंग से उनके कलेजे पर सांप लोटने लगे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि Israel का यह मसौदा भारत के लिए भी काफी कारगर साबित हो सकता है। विशेषज्ञों का कहना है कि भारतीय वायुसेना के लिए यह कंसेप्ट भविष्य के स्क्वाड्रन्स के लिए ब्लूप्रिंट का काम कर सकता है। असल में Israel के इस विंग की अहमियत इसलिए है कि ये दो तरफा संघर्ष में एक साथ कुशलता से सक्रिय रह सकती है। दोस्तों, इसका महत्व भारत के लिए और बढ़ जाता है क्योंकि उसके सामने पाकिस्तान और चीन दोनों की चुनौतियां हैं, जिससे हमेशा उसे सतर्क रहना पड़ता है, क्योंकि जरा सी भी चूक दुश्मन को मौका दे सकती है। दोस्तों, जानकारों का कहना है कि जब भारतीय वायुसेना अपने 28 स्क्वाड्रन्स को बढ़ाकर 40 करने पर विचार कर रही है, तो ऐसी हालत में उसे ऐसे नए आइडियाज पर काम जरूर करना चाहिए, क्योंकि ये दुश्मनों के खिलाफ बड़ा हथियार साबित हो सकता है और एक साथ दोनों मोर्चों पर दुश्मनों के दांत खट्टे कर सकता है। दोस्तों, यहां बता दूं कि भारत और Israel के बीच रक्षा समझौतों की एक लंबी फेहरिस्त है और अगर भारत इस क्षेत्र में भी Israel से मदद मांगेगा तो इसमें दो राय नहीं कि वो हमारी मदद जरूर करेगा। दोस्तों, आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आपको ये रिपोर्ट अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।